क्या आपका बज़ेट 30 लाग का है और कन्फ्यूस है कि कौन सी कार खरीदना बैतर होगा जो आपके बज़ेट में हो जिससे आपको प्रॉपर कमफर्ट और फीचर्स मिले तो इस वीडियो को ज़रूर देखे जिससे आपको बस सिर्फ इन 10 कारों में से च्वाइस करनी होगी क्योंकि मैं लेके आया हूँ टॉप 10 कार्स अंडर 30 लाग जिसमें 2023 की बेस्ट कार्स के बार में बता गया है जिससे लोग खरीदना पसंद करते हैं सबसे पहले आती है MG ZS EV जो एक एलेक्टरिक कार है जिसमें आपको 461 किलोमेटर की ड्राइविंग रिंज मिल जाती है की एक शरूम प्राइस पे लांच किया गया है इसमें 2 लिटर 4 सिलेंडर मल्टी जेट डिजल इंजिन दिया गया है जिसे 0-100 ये 11.9 सेंड में पहुँच जाती है इसमें कूल 5 वेजन के आप्शन आपको मिल जाते है तीसरे नमबर पे टाटा हैरियर जिसकी शुरुवात 15 से ज्यादा थी क्योंकि लांच होते ही ये लोगों की पहली पसंद बन चुकी थी इसमें 2 लिटर 4 सिलेंडर काइरोटेक डिजल इंजिन दिया गया है जो 14.6 किलोमेटर की माइलज देता है और सेफ्टी में इसे 5 स्टार दिये गये है चौथे नमबर पे टोयोटा इनोव क जिसकी शुरुवात 18 लेक की एक्शोरों प्राइस से होती है अगर आप 5 सीटर काड ढून रहे है तो ये एक अच्छी चौईस है क्योंकि इंडियन मार्केट में इसकी सेल बहुत ही ज्यादा है चटे नमबर पे मारती सुजुकी इन्विक्टो जिसमें 2 लिटर 4 सिलेंडर DOHC पेटर इंजिन मिलता है जो आपको 30 किलोमेटर की माइलेज देता है इसे हाल ही 2030 में लॉंच किया गया है जिसकी एक्शोरों प्राइस 24,80,000 रुपीज है साथवे नमबर पे टाटा सफारी जिसका सेफटी में कोई मुकाबला नहीं ये एक 6-7 सीटर SUV है जिसमें 2 लिट इसमें आपको 1 लिटर और 1.5 लिटर पेटर इंजिन का ऑप्शन मिल जाता है जिससे 18 किलोमेटर की माइलेज आपको मिलती है नौवे नमबर पे फोर्स गुर्खा जो हाल ही में लॉंच हुई है अगर आप आप आफ रोडिंग करना चाहते हो और स्पेश्यर्स कार इंजिन दिया गया है जो 250 टॉर्क जिनर करता है दसवे नमबर पे टोयटा इनोवा हाइक्रोस जो इनोवा क्रिष्टा का अपडेटिल वर्जन है क्रिष्टा के बाद सबसे ज़्यादा कमफर्ट इजी कार में है इसे हाल 2013 में लॉंच किया गया है जिसका वेटिंग पीड लॉंच किया गया है तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक शेर और कमेंट कीजें और हमारे चैनल समतिन यू को सब्सक्राइब कीजें